हेलो दोस्तों तो दोस्तों आज का जो हमारा पौधा है वो है gudhal का पौधा। gudhal का पौधा मतलब जो है दोस्तों hibiscus plant. और ये जो है दोस्तों ये एक समर फ्लावरिंग प्लांट है। बहुत गर्मी में जो है दोस्तों ये बहुत ही अच्छी खासी फ्लावरिंग करता है, एकदम बम्पर फ्लावरिंग करता है और बहुत ही अच्छी जो है दोस्तों इसकी ग्रोथ भी होती है। और hibiscus का जो पौधा होता है दोस्तों इसको अपने गार्डन में बहुत सारे लोग लगाने के शौकीन रखते हैं, क्योंकि ये जो है दोस्तों एक बहुत ही कम मेहनत वाला पौधा है दोस्तों। आपको इसमें ज़्यादा मेहनत करने की भी आवश्यकता नहीं होती है और इसकी जो है दोस्तों ज़्यादा केयर करने की भी आवश्यकता नहीं होती है। समय समय पे कुछ छोटे बहुत केयर टिप्स को फॉलो करने की आवश्यकता होती है। अगर आप थोड़े बहुत केयर टिप्स को ही फॉलो कर लेते हो तो आपका जो hibiscus का पौधा है दोस्तों वो बहुत ही अच्छी खासी फ्लावरिंग करता है, बहुत ही अच्छी खासी इसमें ग्रोथ होती है और इसके फ्लावर्स के साइज भी जो है दोस्तों वो बहुत ही बड़े बड़े साइज के आते हैं। ये जो है दोस्तों अलग अलग वैरायटी का मिल जाता है, हाइब्रिड भी मिल जाता है, देसी किस्म का भी मिल जाता है और तो और जो है दोस्तों ये अलग अलग कलर के भी मिल जाते हैं। इसलिए जो भी लोग gardening करते हैं वो अपने गार्डन में इसका, इस पौधे का लगाना जो है दोस्तों वो निश्चित है, लगाते ही लगाते हैं, क्योंकि इसके कारण से जो है दोस्तों हमारे गार्डन का रौनक बना हुआ रहता है। इसमें समय समय पे फ्लावरिंग होती रहती है और जब हम गार्डनर्स के गार्डन में इस तरह के अच्छे अच्छे नन्हे नन्हे फ्लावर्स आते हैं तो हमें जो है दोस्तों वो देख के बहुत ही अच्छी खुशी होती है। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ किरण और मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल CHHOTI SI BAGIYA में। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज की इस वीडियो में जो है दोस्तों मैं आप सभी को gudhal के पौधे से रिलेटेड केयर टिप्स भी बताने वाली हूँ और तो और जो है दोस्तों मैं आप सभी को न्यूट्रिशन भी बताने वाली हूँ, क्योंकि अभी जो है दोस्तों वो जून का महीना चल रहा है और जल्दी ही जो है दोस्तों वो मानसून हमारे यहाँ पे एंटर कर जाएगा। तो जब मानसून एंटर कर जाएगा दोस्तों तो हमारे gudhal के पौधे में थोड़ी बहुत आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी, थोड़ी बहुत जो है दोस्तों आपको दिक्कत देखने को मिलेगी, क्योंकि जब भी जो है दोस्तों वो मौसम में टेम्परेचर में बदलाव होता है तो पौधे में, पौधे से जो है दोस्तों पौधे को बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी ही पड़ती है। हम इंसान को भी जो है दोस्तों जब मौसम में परिवर्तन, मौसम में परिवर्तन होता है, जब जो है दोस्तों वो सर्दी से गर्मी आ रही थी तब भी आप देखोगे कि हमारा जो इम्यूनिटी होता है वो थोड़ा लो हो जाता है, तो हम जो है दोस्तों वो बहुत सारी बीमारी के चपेट में आ जाते हैं। तो उसी तरह से हमारा पौधा भी होता है दोस्तों, जब भी मौसम में परिवर्तन होता है, टेम्परेचर में बदलाव होती है और अचानक से होती है दोस्तों, तो क्या होता है कि पौधा का इम्यूनिटी जो होता है वो थोड़ा डाउन हो जाता है और उसी कारण से जो है वो उस स्टेज को बर्दाश्त नहीं कर पाता है और उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। तो इसलिए हमें उस तरह की प्रॉब्लम में अपने पौधे को नहीं फंसाना है और दोस्तों और पहले ही उसका इलाज कर लेना है, तभी जो है दोस्तों हमारा जो पौधा है वो बहुत ही कंटिन्यूसली फ्लावरिंग करते रहेगा, एकदम उसमें किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्योंकि gudhal के पौधे में मेरे पास ऑलरेडी बहुत सारी क्वेरीज आई हुई हैं कि मेरा जो gudhal का पौधा है उसकी पत्तियां पीली होकर गिर रही है, उसमें जो भी कलियां बन रही है वो खिलने से पहले ही गिर रही है। ये भी एक बहुत ही बड़ा समस्या है दोस्तों कि gudhal के पौधे में कलियाँ खिलती नहीं है, उससे पहले ही गिर जाती है।
तो उससे में जो है दोस्तों वो न्यूट्रिशन की कमी होती है, तभी पौधे में इस तरह की दिक्कत आती है। तो मैं आप सभी को सबसे पहले बता देती हूँ कि कलियों के गिरने का कारण क्या होता है। तो कलियों के गिरने का कारण यही होता है दोस्तों कि पौधे में पोटेशियम की कमी हो गई है, तभी जो पौधा है वो अपने कलियों को खिला नहीं पा रहा है और वो कलियाँ बन रही है लेकिन गिर जा रही है। और अगर आपके पत्ते पीले होके गिर रहे हैं तो वो किस कारण से होता है दोस्तों? तो सबसे जो मेन कारण है वो यह है दोस्तों कि पौधे में नाइट्रोजन की कमी हो जाना। अगर आपके सारे ही पत्तियाँ पीली पीली हो रही है तो आप यह समझ जाइए कि आपके पौधे में जो है दोस्तों वो नाइट्रोजन की कमी हो गई है। और अगर आपके ऊपर की पत्तियाँ सिर्फ़ और सिर्फ़ पीली हो रही है तो फिर आपको यह समझना है दोस्तों कि ऊपर की पत्तियाँ पीली तभी होती है जब हमारे पौधे में आयरन की कमी हो जाती है। तो आज मैं जो न्यूट्रिशन आप सभी के साथ शेयर करूँगी वो सारे ही न्यूट्रिशन का भरमार होगा दोस्तों। आपके पौधे में सारा ही सोर्स मिल जाएगा और आपके पौधे पौधे में किसी भी तरह की अगर प्रॉब्लम आ रही है तो उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। और gudhal के पौधे में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये भी देखने को मिलता है दोस्तों कि मिलीबग्स का प्रॉब्लम। gudhal में बहुत ही जल्दी मिलीबग्स आके लग जाया करते हैं। तो gudhal के पौधे में अगर मिलीबग्स भी आके लग रहे हैं तो उसके लिए जो है दोस्तों मैंने ऑलरेडी वीडियो शेयर किया हुआ है अपने चैनल पे। मैं उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से जाके देख सकते हो। आज सिर्फ़ और सिर्फ़ मैं आप सभी के साथ केयर टिप्स और तो और जो है दोस्तों आप सभी को न्यूट्रिशन ही बताने वाली हूँ। तो सबसे पहला केयर आपका यही है दोस्तों कि आपको अपने gudhal के पौधे की जो है दोस्तों वो समय समय पर गमले की मिट्टी की गुड़ाई करते रहनी है। मिट्टी की गुड़ाई करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी टास्क है दोस्तों, क्योंकि मिट्टी का गुड़ाई जब होता है तो हमारा जो पौधा का मिट्टी है वो बिल्कुल ही हल्का होता है और मिट्टी हल्का होता है दोस्तों तो पौधे के रूट्स को ग्रोथ करने में हेल्प मिलती है और रूट्स के ग्रोथ होना ही जो है दोस्तों वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी माना जाता है। जब हमारे पौधे का रूट्स अच्छे से ग्रोथ करता है तो जेन्युइन है कि हमारा जो पौधा है वो ग्रोथ करेगा ही करेगा। तो इसलिए हमें ये सारी चीज़ों पर जो है दोस्तों वो ध्यान देने की आवश्यकता होती है। तो सबसे पहले आप अपने जो है दोस्तों गमले की मिट्टी की गुड़ाई कर लो, उसके बाद आपको दूसरा काम जो करना है वो यह करना है दोस्तों कि जो भी कलियाँ खिल जाती हैं और खिलने के बाद जो है दोस्तों वो गिर जाती हैं, देख सकते हैं यहाँ जो है ये कली खिल के गिर चुकी है तो इसको जो है दोस्तों आपको अपने पौधे में नहीं रखना है। इसको जल्दी से आपको अपने पौधे से हटा देना है, क्योंकि इसको अगर आप रखोगे तो ये क्या होता है, पौधा अपना जो है दोस्तों वो सारा ही प्रोसेस को बीज बनाने में लगा देता है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ और एक आया हुआ है तो इसके अंदर पे जो है दोस्तों वो बीज बनता है। तो पौधा अपना न्यूट्रिशन को अगर बीज बनाने पे लगेगा तो फिर पौधा अपना न्यूट्रिशन को ग्रोथ पे नहीं लगा पाएगा, फ्लावरिंग पे नहीं लगा पाएगा। इसलिए जो है दोस्तों हमें इस तरह की गलती नहीं करनी होती है। हमें समय समय पर यह ध्यान देना होता है कि हमारे जो भी पौधे में जो भी फ्लावर्स खिल के गिर चुकी हैं, उनको हमें सबसे पहले अपने पौधे से हटा देना है, क्योंकि उनको हमें अपने पौधे में बिल्कुल भी नहीं रखना है। क्योंकि हमें जो है दोस्तों अभी ज़्यादा से ज़्यादा अपने पौधे की ग्रोथ पे और तो और फ्लावरिंग पे ही ध्यान देने की आवश्यकता है, क्योंकि अभी gudhal का जो पौधा है वो बहुत ही अच्छी खासी एकदम हैवी मात्रा में फ्लावरिंग करता है। तो दूसरा पॉइंट आप यह काम कर ले दोस्तों, उसके बाद आपको तीसरा जो काम करना है वो यह करना है कि आपको अपने gudhal के पौधे को मॉर्निंग का जो है दोस्तों वो पाँच घंटा का धूप लगाना है। आपको बिल्कुल भी एकदम दोपहर का चिलचिलाता धूप में अपने पौधे को नहीं रखना है, क्योंकि दोपहर का जो चिलचिलाता धूप होता है दोस्तों वो बहुत ही कड़क धूप होता है।
जिस धूप में आप दो मिनट खड़ा नहीं रह सकते हो, उस धूप में अगर आप अपने पौधे को रख दोगे तो जेन्युइन है कि आपका जो पौधा है दोस्तों वो ख़राब हो ही जाएगा। इसलिए बिल्कुल भी आप इस तरह की गलती ना करें। आप जो है दोस्तों अपने पौधे को उस टाइम पे छाईदार जगह पे रखें या फिर जो है दोस्तों आप ग्रीन नेट के नीचे रखें। जैसे कि मैंने जो है दोस्तों यहाँ ग्रीन नेट लगाया हुआ है तो मैं अपने सारे ही पौधे को ग्रीन नेट के नीचे ही रखती हूँ दोपहर के धूप में। और तो और जो है दोस्तों फिर मैं शाम को ग्रीन नेट को हटा देती हूँ, क्योंकि पौधे में जो है दोस्तों वो शीत ओस लगना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो शाम के टाइम पे आप ग्रीन नेट को हटा दें तो और भी अच्छा होगा। उसके बाद जो है दोस्तों यह तीनों केयर टिप्स को अगर आप फॉलो कर लिए हो तो चौथा काम आपको जो करना है वो यह करना है कि gudhal के पौधे में जो है दोस्तों आपको समय समय पर नियमित पानी देते रहना है। gudhal का पौधा का मिट्टी बिल्कुल ही एकदम ड्राई हो जाए इस तरह की मिट्टी आपको नहीं रखना है, हमेशा नमी बनी रहे उस तरह का मिट्टी आपको चयन करना है। उसके बाद चलिए मैं आप सभी को बताती हूँ दोस्तों कि इन छोटे छोटे केयर टिप्स को ही आपको फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मैं अपने पौधे की इसी तरह से केयर करती हूँ दोस्तों, इसलिए मैं आप सभी के साथ भी शेयर कर रही हूँ। आप भी इसी तरह से केयर करें, आपका भी जो पौधा है वो बहुत ही अच्छी खासी एकदम बम्पर फ्लावरिंग करेगा और उसकी ग्रोथ भी जो है दोस्तों वो बहुत ही अच्छी एकदम हैवी होंगे। उसके बाद चलिए मैं आप सभी को बताती हूँ कि आपको न्यूट्रिशन के तौर पर अपने पौधे में क्या देना है। तो न्यूट्रिशन के तौर पे आज हमने आम जो चीज़ देने वाले हैं दोस्तों वो आप देख सकते हैं। ये जो है दोस्तों ये ब्लैक कलर की चीज़। तो चलिए मैं आप सभी को बता देती हूँ कि ये जो है दोस्तों ये ब्लैक कलर की चीज़ क्या है। तो ये जो है दोस्तों ये है बर्मी कंपोस्ट। आपको जो है दोस्तों समय समय पे अपने सारे ही पौधे में, वो gudhal का पौधा हो या गुलाब का या मोगरा का, बर्मी कंपोस्ट या गोबर का खाद जो है दोस्तों समय समय पे देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि ये जो बर्मी कंपोस्ट होता है दोस्तों ये ये बहुत ही अच्छा न्यूट्रिशन होता है हमारे पौधे के लिए। नाइट्रोजन, पोटेशियम, फास्फोरस, इन सारे इन सारे पोषण का जो है दोस्तों ये भरमार होता है। तो समय समय पे अगर आप अपने पौधे को कोई भी कंपोस्ट नहीं दे रहे हो, कोई भी केमिकल fertilizer या कुछ भी fertilizer नहीं दे रहे हो, लेकिन यही fertilizer अगर दे दे रहे हो दोस्तों तो ये आपके पौधे में एकदम एकदम अमृत की तरह, संजीवनी की तरह आपके पौधे को बचा के रखेगा और एकदम बम्पर फ्लावरिंग भी करवाएगा। तो कितनी मात्रा में आपको अपने पौधे में देना है दोस्तों, चलिए मैं आप सभी को बताती हूँ। तो कोई भी fertilizer का इस्तेमाल करने से पहले सबसे पहले हमें अपने गमले की मिट्टी की गुड़ाई कर लेनी होती है। तो इसी बहाने से जो है दोस्तों हमारा गमला का मिट्टी गुड़ाई भी हो जाता है, क्योंकि समय समय पे पौधे का गुड़ाई करना तो ज़रूरी है ही दोस्तों। लेकिन जब हम लोग fertilizer देते हैं तो गुड़ाई कर देंगे तो क्या होगा, हमारे पौधे को न्यूट्रिशन बहुत ही अच्छे से मिलेगा, एकदम तेज़ी से मिलेगा। तो इस तरह से जो है दोस्तों हम अपने गमले की मिट्टी की गुड़ाई कर लेंगे और थोड़ी गहरी गुड़ाई करना है दोस्तों, क्योंकि हम लोग इसमें अभी वर्मी कंपोस्ट डालने वाले हैं। और देख सकते हैं मेरे जो गमले की मिट्टी है वो कितनी अच्छी है, एकदम जो है दोस्तों इसमें नमी बनी हुई भी है और पूरी जो है दोस्तों वो सूखी भी नहीं है। उसके बाद ये जो है दोस्तों ये मेरा आठ इंच का गमला है, तो इसमें कितना देना है, इसमें जो है दोस्तों आपको इस तरह से दो मुट्ठी दे देना है। दो मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट जो है दोस्तों वो काफ़ी है। और वर्मी कंपोस्ट आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से उपलब्ध हो जाएगा दोस्तों, या फिर आप इसको ऑनलाइन भी मंगवा सकते हो, या फिर जो है दोस्तों आप इसके जगह पे सूखे हुए गोबर की खाद का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो इस तरह से हमने इसमें वर्मी कंपोस्ट दे दिया है। उसके बाद चलिए मैं बताती हूँ आपको कि आपको जो है दोस्तों दूसरा न्यूट्रिशन इसमें क्या देना है।
तो दूसरा न्यूट्रिशन के तौर पे आज हमने जिस चीज़ का इस्तेमाल किया हुआ है दोस्तों, वो आप देख सकते हैं यहाँ जो है दोस्तों, यहाँ मैंने आधा लीटर पानी लिया हुआ है और आधा लीटर पानी में जो है दोस्तों, यहाँ मैंने इतना सा कम से कम आधा मुट्ठी इतना प्याज के छिलके को और भिगो के छोड़ दिया था। और प्याज का छिलका के अलावा जो है दोस्तों, इसमें मैंने और क्या डाला हुआ है वो मैं चलिए आप सभी को बता देती हूँ। ये प्याज के छिलके को आप ऑप्शनल रख सकते हो दोस्तों, इसके जगह पर आप आलू का छिलका या फिर केले का छिलका भी ले सकते हो, लेकिन यहाँ मैंने प्याज का छिलका लिया हुआ है। इससे जो है दोस्तों हमारे पौधे में फास्फोरस की कमी पूरी हो जाएगी। और उसके बाद जैसे कि मैंने आप सभी को बताया दोस्तों कि आप पौधे में जब आयरन की कमी हो जाती है तभी ऊपर की पत्तियां पीली होती है। तो आयरन की कमी के लिए हमने यहाँ पे क्या किया हुआ है दोस्तों, आप कोई लोहे का बर्तन भी ले सकते हो, लेकिन यहाँ हमने क्या किया है ये देख सकते हैं चार पाँच कील को जो है दोस्तों मैंने इसमें डाल के और चार से पाँच घंटा के लिए छोड़ दिया था। तो ये अपने सारे ही न्यूट्रिशन को जो है दोस्तों वो पानी में छोड़ चुका है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसको छान के निकाल लेंगे, ये कील को भी निकाल लेंगे दोस्तों, और इसके जगह पर आप लोहे का बर्तन भी ले सकते हो। तो कील को भी निकाल लेंगे और इन छिलके को भी निकाल लेंगे। और इनको निकालने के बाद इसमें जो हम इसमें ऐड करने वाले हैं दोस्तों वो चलिए मैं आप सभी को बताती हूँ। उसके बाद हम लोग इसमें जो चीज़ ऐड करने वाले हैं दोस्तों वो आप देख सकते हैं, ये है चाय की पत्ती। यहाँ जो है दोस्तों हमने फ्रेश चाय की पत्ती लिया हुआ है, आप जो है दोस्तों यूज़ की हुई चाय की पत्ती का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ मैंने एक चम्मच फ्रेश चाय की पत्ती लिया हुआ है और चाय की पत्ती जो होती है दोस्तों ये नाइट्रोजन का बहुत ही अच्छा सोर्स होती है। और तो और इसमें जो है दोस्तों टेनिक एसिड भी पाया जाता है जो हमारे जो है दोस्तों गमले की मिट्टी को फर्टाइल बनाती है और उसमें जो है दोस्तों बहुत ही अच्छी उससे ग्रोथ भी आती है। और अगर आपके पौधे में नाइट्रोजन की कमी है दोस्तों तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो एक चम्मच चाय की पत्ती को भी जो है दोस्तों हमने इसमें डाल दिया है और डालने के बाद मैं क्या करूंगी और जो है दोस्तों इसको 10 से 15 मिनट तक इसमें छोड़ दूंगी। उससे क्या होगा, चाय की पत्ती जो होगी वो जो है दोस्तों अपने न्यूट्रिशन को पानी में बहुत ही अच्छे से छोड़ चुकी होगी। तो इस तरह से मैं डाल के और छोड़ दूंगी। उस तब तक जो है दोस्तों मैं अब क्या करती हूँ, अपने सारे ही गमले में जो है दोस्तों वो गुड़ाई करके और वर्मी कॉम्पोस्ट डाल देती हूँ। उसके बाद पंद्रह मिनट हो जाएगा। उसके बाद जो है दोस्तों मैं इस fertilizer का इस्तेमाल अपने पौधे में करूँगी। तो पंद्रह मिनट हो चुका है दोस्तों और ये जो हमारा fertilizer है ये बहुत ही अच्छे से बन चुका है। तो अब क्या करना है दोस्तों, अब आपको इसके गमले में इस्तेमाल करना है। तो यहाँ जैसे कि मैंने आधा लीटर पानी में बनाया हुआ है, तो जिसमें मैंने वर्मी कंपोस्ट डाला हुआ है उसी में मैं क्या करूँगी दोस्तों, इस तरह से आधा लीटर पूरा डाल दूंगी। और देख सकते हैं ये जो चाय पत्ती है नीचे बैठी हुई है, तो मैं क्या करूँगी थोड़ा सा पानी इसमें और ऐड करके और इस तरह से डाल दूंगी। अगर गीली चाय के चाय की पत्ती भी गमले में चली जाए दोस्तों तो गमले में किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं आती है, लेकिन गीले छिलके जो है दोस्तों वो पानी पौधे में नहीं जाने चाहिए। तो छिलके को जैसे कि मैंने आप सभी को दिखाया कि मैंने छान के हटा दिया था और इसको जो है दोस्तों मैंने पूरा ही गमले में डाल दिया है। इसी तरह से मैं अपने सारे ही पौधे में न्यूट्रिशन को दे रही हूँ और पौधे की केयर टिप्स को फॉलो कर रही हूँ। तो देख सकते हैं दोस्तों मेरे पौधे में कितनी अच्छी एकदम बम्पर फ्लावरिंग हो रही है। फ्लावर्स के साइज भी देख सकते हैं कितने अच्छे एकदम बड़े बड़े साइज के आ रहे हैं। और मेरा पौधा का ग्रोथ भी देख सकते हैं दोस्तों, मेरा पौधा कितना ही अच्छा ग्रोथ कर रहा है और एकदम जो है दोस्तों वो हरा भरा बना हुआ है और सारे ही पौधे में बहुत ही अच्छी कलियाँ भी बनी हुई है। तो इसी तरह से आपको भी करना है दोस्तों और इस fertilizer का इस्तेमाल भी आपको पंद्रह दिन में एक बार करना है और इसी तरह से आपको अपने केयर टिप्स को फॉलो करना है। तो मेरी इस छोटी सी वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी दोस्तों तो मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप इस वीडियो के माध्यम से हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।